जय हिंद दोस्तों, मैं मोहम्मद मतीन MODERN.CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आइए चलते हैं इतिहास में। इतिहास का जो अगला पार्ट है वो है बौद्ध धर्म पार्ट दो, यानी भाग दो। क्यों? क्योंकि इसके पहले जो पार्ट हमने पढ़ाया था उसमें गौतम बुद्ध के जीवन से संबंधित समस्त बातों को, सारी बातों को हमने पढ़ा दिया था, सभी मुख्य मुख्य इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने पढ़ा दिया था जिससे प्रश्न बनते हैं, जिससे प्रश्न आने हैं। तो दोस्तों याद रखिएगा, group D, SSC, bank, railway, NTPC, UP, TET, C TET, दरोगा भर्ती, लेखपाल आदि इच्छा, आदि एग्जाम यानी परीक्षाओं में पूछे जाने वाले प्रश्नों को हमने ध्यान में केंद्रित करते हुए इन सभी चीज़ों को एकत्रित किया है। दोस्तों जैसा कि अभी तक आपने पढ़ा है कि गौतम बुद्ध का जो, जो निर्वाण की प्राप्ति हुई थी वो हुई थी चार सौ अस्सी ईसा पूर्व में। तो उसी के बाद से जो, जो जैसे जैसे भी क्रम में चेंजेस आए हैं, जैसे जैसे बौद्ध साहित्य में बदलाव हुए हैं, उसके बारे में हम बात करते जाते हैं। क्योंकि दोस्तों देखिए, जैसे जैसे जिसने धर्म लाया, जैसे वो चाहे गौतम बुद्ध हो, चाहे महावीर स्वामी हो, चाहे गुरु नानक देव हो, धीरे धीरे परिवर्तन आ ही जाता है कहीं ना कहीं। उसमें थोड़ा थोड़ा मनमुटाव हो जाता है तो दो भागों में विभाजित हो जाता है, कहीं कहीं तीन भागों में विभाजित हो जाता है। इसी तरीके से गौतम बुद्ध यानी बौद्ध धर्म के बारे में भी हम थोड़ी सी आपको बताना चाहते हैं। आइए सबसे बड़ी पहले हम बात करते हैं गौतम बुद्ध के बुद्ध धर्म की शिक्षाएँ एवं सिद्धांत के बारे में, यानी उन्होंने कौन-कौन सी शिक्षाएँ दी और कौन-कौन से सिद्धांत की बातें कही है जिसको फॉलो करना अति आवश्यक है। कि आइए बात करते हैं बौद्ध धर्म के त्रिरत्न, यानी तीन रत्न ये हैं क्या, ये भी उनके शिक्षा एवं सिद्धांतों के अंतर्गत आता है। पहले क्या था? बुद्ध, बुद्ध, दूसरा क्या है धम्म, तीसरा क्या है संघ। बुद्ध का मतलब होता है ज्ञान अर्जित करना यानी ज्ञान। दूसरा क्या है शॉर्टकट रास्ता यानी कि मध्यम मार्ग, यानी ना इधर का मार्ग ना उधर का मार्ग, जो बीच का रास्ता निकले उसी से निकाल लिया जाए। और संघ का मतलब आप समझ सकते हैं संगठन, यानी संगठन वह संगठन जो आदर्श और न्याय को दर्शाता है। अब दोस्तों अगला जो पार्ट है उसको बात करते हैं बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य। ये भी गौतम बुद्ध के शिक्षा एवं सिद्धांतों के बारे में ही उल्लेखित करता है। आइए बात करते हैं ये क्या है। दुख। दुख का मतलब ये है कि गौतम बुद्ध ने कहा है कि इंसान जब धरती पर जैसे ही दुनिया में आता है वो दुखों से घिर जाता है, यानी दुखों से कैसे घिरता है उसके बारे में आगे वर्णन किया जाता है। दुख समुदाय, यानी ये जो समुदाय है वो दुखों का कारण है। कैसे? सपोज दैट अगर हम किसी एकांतवास में चले जाएं तो ना हमें पता रहेगा कि आज क्या हो रहा है, ना हमें कुछ भी पता रहेगा कि हमारे घर पे क्या हो रहा है, हमारे आसपास पड़ोस में क्या हुआ, कोई मरा तो नहीं, किसी का एक्सीडेंट तो नहीं हुआ। कहने का मतलब इन्हीं सब चीज़ों से घिरा हुआ रहता है, इस वजह से उसको दुख होता है। गौतम बुद्ध का कहना था कि अगर एकांतवास यानी कि अगर आप निर्वाण की प्राप्ति करना है तो आप एकांतवास कहीं खोजिए जहाँ से आपको दुखों के कारण न मिले। तो दोस्तों बात समझ में आए, दुनिया यानी इंसान जब जब धरती पैदा होता है वो दुखों से घिर जाता है। दूसरा है दुख समुदाय। दुख समुदाय का मतलब यही है कि वो दुखों का समुदाय एकत्रित कर लेता है।
उसके बाद दुख निरोध, यानी दुखों से निरोध होना, यानी दुखों से दूर होने का एक मार्ग प्रशस्त करना, यही उनका तीसरा आर्य सत्य मार्ग है। चौथा क्या है? दुख निरोध गामिनी, यानी दुख निरोध गामिनी का मतलब होता है दुख निरोध मार्ग, यानी वह मार्ग जिससे दुखों को हटाया जा सकता है। उसी दुख निरोध गामिनी यानी दुख निरोध के जो आठ मार्ग हैं उसी को कहा जाता है अष्टांगिक मार्ग। दोस्तों ये जो दुख निरोध मार्ग है ये चौथा आर्य सत्य है। इसी चौथे आर्य सत्य के अंतर्गत अष्टांगिक मार्ग की रच, रचना हुई। तो बुद्ध के जो अष्टांगिक मार्ग है, अष्टांगिक मार्ग का मतलब आप समझ रहे हैं, यानी आठ मार्ग, वो आठ मार्ग जिससे गौतम बुद्ध ने अति आवश्यक बताया है, जिसके बारे में चलने से आपको, जिस जिसके ऊपर चलने से, जिसको फॉलो करने से निर्वाण की प्राप्ति किया जा सकता है। आइए बात करते हैं कौन-कौन से वो अष्टांगिक मार्ग हैं। पहला बात करते हैं सम्यक दृष्टि। सम्यक का मतलब होता है दोस्तों सही या सत्य। सम्यक का मतलब होता है सही या सत्य। सम्यक दृष्टि का मतलब होता है सही दिशा यानी सही दृश्य। सही दृश्य से देखेंगे तो हमें आगे चलकर एक मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है, निर्वाण की प्राप्ति हो सकती है। हर बात में निर्वाण की प्राप्ति है। अब दूसरा क्या है? सम्यक संकल्प। एक ऐसा वादा जो सामाजिक और नैतिक जीवन में चलते हुए आप निर्वाण की प्राप्ति कर सकते हैं, उसके बारे में इन्होंने यानी गौतम बुद्ध के जो अष्टांगिक मार्ग है उसमें सम्यक संकल्प कहा गया है। सम्यक वाणी। सम्यक वाणी का मतलब होता है सत्य बोलना और ऐसे बातों को न करना जिससे लोगों को दुख दुख या पीड़ा पहुंचे। ये होता है सम्यक वाणी। यानी वाणी का मतलब होता है आवाज़ या भाषा, यानी ऐसी भाषा बोलिए जिससे किसी के मन को आपा न खोए और उसके बाद दूसरे दूसरे को दुख न होए, बल्कि उसको सुख और शांति मिले। ऐसे वर्ड का यूज़ किया जाना चाहिए। ये अष्टांगिक मार्ग के अंतर तीसरा मार्ग है सम्यक वाणी। सम्यक कर्म यानी सही काम करना, सत्य काम कीजिए जिससे निर्वाण की प्राप्ति किया जा सकता है। सम्यक आजीव, यहाँ आजीव का मतलब होता है आजीविका। अब हम लोग आजीविका कैसे चलाते हैं? कोई ना कोई व्यापार करके, कोई ना कोई जॉब करके, कोई ना कोई नौकरी करके, कोई ना कोई यूट्यूब चैनल पर वो बना के, मतलब इसी तरीके से लोग अपना आजीविका चलाते रहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सम्यक आजीव का मतलब होता है सम्यक आजीविका, यानी जीवन को जीने के लिए जो भी कार्य कीजिए वो इलीगल ना हो, वो जो है दुख भरा ना हो, वो जो है हानिकारक ना हो, वो जो है लोगों के विनाश की प्रगति पर न ले जाए, ऐसे काम किया जाना चाहिए। ये मतलब होता है सम्यक आजीवक का मतलब। छठा है जो सम्यक व्यायाम, यानी ऐसे परिश्रम, ऐसे व्यायाम करते रहना चाहिए जिससे निर्वाण की प्राप्ति किया जा सकता है। सम्यक स्मृति, ऐसी स्मृति बनानी चाहिए जिससे हम भटके न, जिससे हम भूले न और हमेशा निर्वाण की प्राप्ति की में कोशिश में, निर्वाण की प्राप्ति के कोशिश में लगे रहना चाहिए।
सम्यक समाधि, सम्यक का मतलब होता है सही, समाधि का मतलब होता है समाधि लेना, यानी सही तौर पे देखा जाए तो पूरा उद्देश्य क्या होता है, सभी अष्टांगिक मार्गों का जो उद्देश्य वो क्या है, सम्यक समाधि, यानी सही समाधि लेना, सही निर्वाण की प्राप्ति करना। तो दोस्तों ये गौतम बुद्ध के जो अष्टांगिक मार्ग हैं इनके बारे में भी पूछता है। और दोस्तों इसमें जो बुद्ध, गौतम बुद्ध के त्रिरत्न है, बुद्ध धम्म संघ, इसके बारे में पूछा जाता है। बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य हैं, इनके बारे में भी कई बार प्रश्न आए हैं। दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध, दुख निरोध गामिनी। तो दोस्तों इसको याद रखिएगा। बात करते हैं बौद्ध ग्रंथ एवं रचनाकार, यानी बौद्ध धर्म के कुछ ग्रंथ हैं, उन ग्रंथों के नाम एवं उसके रचनाकार। ये इसलिए लिखवा रहे हैं दोस्तों क्योंकि बहुत बार पूछता है। और पूछ दोस्तों प्राचीन इतिहास में आपने देखा होगा कि मैं ज़्यादा लॉन्ग कट में नहीं चल रहा हूँ, शॉर्टकट में चल रहा हूँ। क्यों चल रहा हूँ? क्योंकि इसी में से प्रश्न आने हैं। तो दोस्तों याद रखिएगा, अभी आप प्राचीन इतिहास पढ़ते रहिए, आगे चल के मिडवल हिस्ट्री और मिडवल हिस्ट्री तथा मॉडर्न हिस्ट्री को हम पढ़ाएंगे आपको। आइए बात करते हैं दोस्तों मिलिंद पन्हो। मिलिंद पन्हो के लेखक कौन है? नागसेन। ये प्रश्न कई बार आते हैं तो इसको ध्यान दीजिएगा। माध्यमिक कारिका, माध्यमिक कारिका, इसके लेखक कौन है, यानी रचयिता कौन है? नागार्जुन है। वही अधिम अधि अभिधम्म कोश, अभिधम्म कोश के लेखक कौन है, यानी रचयिता कौन है? वसुबंधु। विशुद्धि मग्ग, विशुद्धि मग्ग, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, नाम थोड़े टेढ़े हैं लेकिन याद करना पड़ेगा क्योंकि ये सब प्रश्न कई बार आए हैं। विशुद्धि मग्ग के रचयिता कौन है? बुद्ध घोष। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है बुद्ध चरित एवं सौदरानंद। बुद्ध चरित एवं सौदरानंद के बारे में भी प्रश्न कई बार आए हैं। तो बुद्ध चरित, सौदरानंद, शारिपुत्र प्रकरण, ये प्रश्न कई बार आते हैं, तो इसके बारे में देखिएगा। इसके लेखक कौन है? अश्वघोष। तो ये दोस्तों ये पांच जो है बौद्ध ग्रंथ के रचनाकार एवं रचनाएं हैं जिसके बारे में कई बार पूछा गया है। दोस्तों अब बात करते हैं कि प्रमुख बौद्ध सम्मेलन, प्रमुख बौद्ध सम्मेलन, बौद्ध सम्मेलन पहले जो बौद्ध सम्मेलन, प्रथम जो बौद्ध सम्मेलन हुआ था वो कब हुआ था दोस्तों? वो हुआ था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व कब? यानी बौद्ध गौतम बुद्ध के निर्वाण प्राप्ति के तीन साल पहले। यानी उन, उन्होंने निर्वाण की प्राप्ति कब की थी, यानी उनका महापरिनिर्वाण कब हुआ था, वो कब मृत्यु हुई, कब वो समाधि लिए थे, तो कहा जाएगा तो चार सौ अस्सी ईसा पूर्व में। लेकिन ये जो संगीति हुई थी वो तीन साल पहले हो गई थी। कब? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। अब देखिए दोस्तों, जो पहले जो बौद्ध संगति हुई थी वो कब हुआ था दोस्तों? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगृह में हुआ था। और शासक कौन थे? अजात शत्रु। अजात शत्रु वहाँ का राजा यानी शासक था, कहाँ का? राजगृह का। और अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप। अध्यक्ष का नाम क्या है? महाकश्यप। अब क्या निष्कर्ष निकले, यानी क्या इसके उद्देश्य थे, क्या निष्कर्ष निकले और क्या इसमें मतलब नई नीतियाँ जुड़ी, उसके बारे में जानिए कि बुद्ध के उपदेशों को दो पिटकों, सुत्त पिटक तथा विनय पिटक में संकलित किया गया। दोस्तों, प्रथम जो बौद्ध संगति हुई थी वो बौद्ध संगति इसलिए हुई थी कि चूंकि बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया जाना चाहिए। हालांकि गौतम बुद्ध ने ये कभी नहीं कहा कि हमारे धर्म की प्रचार प्रसार किया जाए, क्योंकि उनका उद्देश्य था कि एक ऐसा मार्ग ढूंढिए जिससे खुद ही प्रचार प्रसार होता रहेगा। तो गौतम बुद्ध ने अपने वर्ड में, अपने शब्द में कभी ऐसे वर्ड नहीं कहे कि जिससे कि उनके धर्म का प्रचार हो, लेकिन उनके फॉलोअर ने, उनके अनुयायियों ने अच्छा खासा प्रचार किया, जिससे आज देश में देखा जाए, थाईलैंड में, जापान में, श्रीलंका में, बर्मा में, इंडोनेशिया में, इन सब देशों में देखा जाए तो बौद्ध गौतम बुद्ध धर्म के मानने वाले काफ़ी मिलेंगे आपको। अब बात करते हैं दोस्तों, तो इस तरीके से जब पहला धर्म, जब पहले बार बौद्ध संगति हुई तो उसमें कहाँ पर हुआ था? राजगिरी में हुआ था। और शासक कौन थे? अजातशत्रु थे। अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप। इसमें दो दो काम हुए थे, यानी सुत्त पिटक तथा विनय पिटक को अलग किया गया, यानी एक संकलित किया गया। द्वितीय बौद्ध संगति, दोस्तों द्वितीय जो बौद्ध संगति हुई थी वो कब हुई थी? तीन सौ तिरासी, यानी चार सौ तिरासी या तीन सौ तिरासी, यानी देखा जाए तो सौ साल बाद हुआ। तो दो सौ सौ साल बाद तो हुआ दोस्तों, लेकिन ये तब गौतम बुद्ध नहीं थे। कहाँ पर हुआ था? वैशाली में। शासक कौन थे उस समय के? कालाशोक थे। और अध्यक्ष का नाम दोस्तों याद रखिएगा, अध्यक्ष का नाम भी पूछता है, तो अध्यक्ष का क्या नाम है? सबाकामी। अध्यक्ष का नाम सबाकामी। और दोस्तों इसमें क्या निष्कर्ष निकले, यानी अनुशासन, जो वहाँ का अनुशासन था वो दो भागों में विभाजित हो गया, स्थाविर एवं महासंघिक, यानी स्थाविर एवं महासंघिक में विभाजित हो गया। अब दोस्तों ये क्या था स्थाविर और महासंघिक? महासंघिक वो था जो संघ का प्रमुख होता है, उसके अंतर्गत ये शासन दिया गया। स्थाविर वो था जो संघ से थोड़ा छोटे कैटेगरी का होता था, उनको ये अनुशासन दिया जाता था, यानी दो भागों में विभक्त कर दिया गया। आज की भी डेट में देख लीजिए दोस्तों, अगर शासन चलाना होता तो एक बड़ा अधिकारी होता है, एक छोटा अधिकारी होता है। तो पहले क्या थे? महासंघिक थे, लेकिन महासंघिक के बाद जब हुए तो स्थाविर भी आ गया, यानी दो भागों में विभाजित हो गया। यही था महासंघिक और स्थाविर। अब बात करते हैं दोस्तों तृतीय बौद्ध संगति। तृतीय बौद्ध संगति क्या हुआ दोस्तों? दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में, दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में सम्राट कौन थे? अशोक, यानी राजा कौन थे? अशोक। शासक कौन थे? अशोक। इस तरीके से पूछता है, कभी पूछता है सम्राट, कभी राजा, कभी शासक, इस तरीके से पूछता है। तो इस वजह से हमने तीन बार इस वर्ड को यूज कर दिया है। अशोक थे शासक, मोगलीपुत्तिस वहाँ के अध्यक्ष थे। कहाँ के? तृतीय बौद्ध संगति के। अब दोस्तों इसमें क्या हुआ तृतीय बौद्ध संगति में? तो इसमें एक तीसरा पिटक यानी अभिधम्म पिटक को जोड़ा गया। किसको जोड़ा गया? अभिधम्म पिटक को जोड़ा गया। तो बुद्ध धर्म के तीन पिटक हैं, सुत्त पिटक, विनय पिटक तथा अभिधम्म पिटक। तो दोस्तों इन तीनों पिटकों का नाम भी याद रखिएगा। कभी कभी ऐसे ही दे देता है कि निम्न से कौन से त्रि, तीन पिटक हैं बुद्ध धर्म के, उसी में तीन चार चार ऑप्शन दे देगा, उसी ऑप्शन में से आपको एक टिक लगाना रहेगा। अब बात करते हैं चौथी चौथे बौद्ध संगति यानी चतुर्थ बौद्ध सम्मेलन। सम्मेलन को संगीति भी कहा जाता है, तो कभी-कभी प्रश्न में संगीति भी आता है, तो कभी कंफ्यूज ना होइएगा, संगीति एवं सम्मेलन एक ही चीज़ है।
चौथा, कब हुआ था दोस्तों? 102 ईस्वी में। कभी कभी लिखा रहता है, किसी किताबों में आपने देखा होगा तो प्रथम ईस्वी लिखा रहता है या प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व लिखा, ईस्वी लिखा रहता है। तो वैसे है 102 ईस्वी में। 102 ईस्वी में कहाँ पर हुआ था? कश्मीर में। कश्मीर कहाँ पर है? वो भी इंडिया में। जगह का नाम है कुंडलवन, कश्मीर। यहाँ के जो शासक थे वो क्या थे? कनिष्क थे। कनिष्क शासक थे। अध्यक्ष कौन थे? वसुमित्र। तथा उपाध्यक्ष कौन थे? अश्वघोष। दो, दोस्तों चौथी बौद्ध संगति एक ऐसी संगति यानी चौथी बौद्ध सम्मेलन एक ऐसा सम्मेलन था जिसमें अध्यक्ष भी हुए हैं और उपाध्यक्ष भी हुए हैं। तो कभी अगर हालांकि ऐसा पूछता नहीं है, लेकिन आप ध्यान रखिएगा कि ये वसुमित्र जो थे अध्यक्ष थे और अश्वघोष, वो अश्वघोष क्या थे? उपाध्यक्ष थे। अब इसमें जो सबसे बड़ा परिवर्तन होता है दोस्तों, चौथे बौद्ध संगति में हुआ था। अगर ये बौद्ध संगति, चौथे बौद्ध संगति में ये परिवर्तन ना हुए होते तो ये जो प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंच, छठ, षष्ठ, अष्ट, नवमी, दसवीं, ये सब बौद्ध संगतियाँ आगे बढ़ता रहता है। लेकिन यहीं पर फूट हो गया। फूट कैसा हुआ बताते हैं, यानी कि अंतर आ गया। कैसा अंतर बताते हैं दोस्तों। बौद्ध धर्म के दो संप्रदाय हुए जिसमें हीनयान तथा महायान में विभाजित हो गया। दोस्तों अब यही अंतर हुआ। क्या अंतर हुआ? मैंने स्टार्टिंग बताया था कि हर धर्म में देखा जाए कभी न कभी थोड़े बहुत परिवर्तन आ जाते हैं। उसी उसी तरीके से बौद्ध धर्म में, बौद्ध बौद्ध धर्म में भी परिवर्तन हुए हैं, जिसमें चौथे बौद्ध संगति में दो संप्रदाय बन गया बौद्ध धर्म के, जिसमें हीनयान तथा महायान है। अब दोस्तों दोनों में अंतर क्या है, क्यों अलग हुए हैं? जब दोनों का लक्ष्य एक ही है, निर्वाण की प्राप्ति करना, तो फिर क्यों ऐसा हुआ, क्यों अलग किया गया? अब देखिए उसमें क्या होता है। गौतम बुद्ध ने कभी नहीं कहा कि हम भगवान हैं। क्यों? क्योंकि गौतम बुद्ध खुद क्या थे? नास्तिक थे। वो ईश्वर को नहीं मानते थे। वो ऐसे ईश्वर की कामना करते थे जो दिखाई नहीं देता हो, जिसका लक्ष्य सिर्फ एक होता हो, जो ईश्वरीय हो लेकिन वो दिखाई न दे, जिसकी हम मूर्ति पूजा से वो विरोध करते थे। देखा जाए तो इसका मतलब ये होता है। तो दोस्तों खुद वो नहीं चाहेंगे, कभी वो नहीं चाहेंगे कि वो हमारी कोई पूजा करे, क्योंकि उन्होंने कहा है कि मैं खुद एक इंसान हूँ और मैं निर्वाण की प्राप्ति चाहता हूँ, और उस निर्वाण की प्राप्ति के लिए मुझे सत्य का मार्ग खोजना पड़ेगा। वही खोजने के लिए तो वो घर से निकले थे उनतीस वर्ष की आयु में, चन्ना और कंदक के साथ। चन्ना उनके सारथी का नाम था, कंदक उनके घोड़े का नाम था। तो उसके साथ जब निकले थे नदी के किनारे अपने सर को मुड़वाया, मुड़वाने के बाद उनको वापस कर दिए और वहीं से निकल गए सत्य की खोज के लिए। उनतीस साल तक तपस्या करते करते, यानी छः साल कंटिन्यू तपस्या करते करते, आखिर पैंतीस साल की उम्र में उन्हें पुनपुन निरंजना नदी के किनारे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। तब वहाँ उन्होंने माना कि मुझे ईश्वर की प्राप्ति हो गई, यानी वो एक ऐसा सत्य जिसकी खोज में वो काफ़ी दिन से लगे रहे, है ना दोस्तों। तो वो कभी नहीं चाहेंगे कि हमारी कोई पूजा करे, वो ऐसा खुद भी कहते थे।
अब बात समझिएगा क्या अंतर है, उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। गौतम बुद्ध को एक महापुरुष माना जाता था। किसमें? पहली बात समझिए, हीनयान का मतलब होता है निम्न मार्ग, यानी वह छोटा रास्ता जिससे हम मोक्ष की प्राप्ति करें, जिससे हम निर्वाण की प्राप्ति करें, किया जा सकता है। उत्कृष्ट मार्ग यानी लंबा मार्ग, लंबे मार्ग से हम क्या करते हैं, यानी कि निर्वाण की प्राप्ति कर सकते हैं। अब दूसरा क्या है, ये बात समझिएगा। हीनयान का मतलब निम्न मार्ग, महायान का मतलब होता है उत्कृष्ट मार्ग। गौतम बुद्ध को एक महापुरुष माना जाता था। किसमें? हीनयान में। हीनयान में गौतम बुद्ध को एक पुरुष माना जाता था, उनको भगवान नहीं माना जाता था, उनको देवता नहीं माना जाता था। क्यों? क्योंकि वो खुद कहते थे कि मैं भगवान नहीं हूँ। अब इसी महायान देखिएगा तो बुद्ध को भगवान एवं देवता माना जाता था। बुद्ध को क्या माना जाता था? भगवान एवं देवता के रूप में माना जाता था। तो हीनयान में दूसरा पॉइंट है, हीनयान में मूर्ति पूजा एवं भक्ति में विश्वास नहीं करते थे, यानी मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करते थे। जब मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करेंगे तो भक्ति की बात ही नहीं आती। भक्ति मतलब होता है कि उसी के बारे में विलीन रहना, कि बार बार उनके मूर्ति को पूजा किया जाए, उनके चादर चढ़ाया जाए, उनके जैसे होता है आप लोग देख ही रहे होंगे। तो ऐसा उसमें नहीं है। किसमें? हीनयान में। मगर महायान में है। यह मूर्ति पूजा एवं भक्ति पर अधिक विश्वास करता है। कौन? महायान में। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं तीसरा पॉइंट, यह पुनर्जन्म में विश्वास नहीं करता है। कौन? महायान, सॉरी हीनयान मूर्त पुनर्जन्म में विश्वास नहीं करता है, लेकिन महायान पुनर्जन्म में विश्वास करता है। उसका यह जान मानना होता है कि निर्वाण की प्राप्ति के बाद अगर हम अच्छे कर्म किए रहेंगे तो हमें पुनर्जन्म मिलेगा, पुनर्जन्म में हम एक अच्छे मानव के रूप में धरती पर आएंगे। जबकि हीनयान कहता है कि पुनर्जन्म कुछ नहीं होता, जब एक बार निर्वाण की प्राप्ति हो गई तो आप सीधा आत्मा परमात्मा में विलीन हो जाती है, जिससे कि हम फिर धरती पर नहीं आ पाते हैं, हमारी आत्मा तो परमात्मा के पास चली जाती है और अच्छे से रहती है। ये मतलब होता है हीनयान में। अब बात करते हैं यह भिक्षु जीवन का समर्थक है। दोस्तों हीनयान के जो संप्रदाय, हीनयान संप्रदाय के जो लोग हैं वो भिक्षुक जीवन यानी भिक्षु मतलब भीख मांगकर जीवन को व्यतीत करते हैं, यानी पूर्ण रूप से वो निर्वाण की प्राप्ति के लिए लग जाते हैं और अपने जीविकोपार्जन के लिए थोड़ा बहुत जो अन्न ग्रहण करते होंगे उसके लिए वो क्या करते हैं, भिक्षा लेते हैं और लोगों को दक्षिणा मतलब दीक्षा भी देते हैं, यानी कि ज्ञान भी देते हैं। अगर कोई उनसे ज्ञान मांगे तो ज्ञान भी देते हैं। तो वो कौन होते हैं? वो भिक्षु हीनयान के लोग। महायान यह सामान्य जीवन का समर्थक है। सामान्य जीवन का समर्थक का मतलब होता है कि मैं भगवान को मानता हूँ, ज़रूरी थोड़ी ना है कि वो चले हम भिक्षु बन जाए तभी माना जाए, यानी वो सामान्य इंसानों की तरह रहते हैं, लेकिन उनके मन में श्रद्धा में गौतम बुद्ध बसे रहते हैं भगवान की तरह। ठीक है, अब बात करते हैं इसका आदर्श अरहत प्राप्त करना है। अरहत का मतलब होता है ज्ञान यानी सिद्धि प्राप्त करना। इसका मतलब होता है सिद्धि प्राप्त करना है। इसका आदर्श बोधिसत्व प्राप्त करना। बोधिसत्व प्राप्त करना मतलब बुद्ध की तरह एक सत्य के प्राप्त करना जिसके लिए निर्वाण जरूरी है। वो निर्वाण करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, सत्य के मार्ग के लिए खोज करना पड़ता है। उस मार्ग के तहत जब हम एकांतवास करते हैं, एकांतवास के तहत क्या करते हैं, हमें ज्ञान की प्राप्ति होती है। तो ये मतलब होता है बोधिसत्व का।
वहीं प्रचार प्रसार, इनका जो प्रचार प्रसार हुआ है कहाँ पर हुआ है हीनयान का? श्रीलंका, बर्मा, थाईलैंड। दोस्तों इसी में आप नोट कर लीजिएगा, यानी दक्षिण भारत भी है। दक्षिण भारत यानी केरल, तमिलनाडु में आप जब जाएंगे तो वहाँ पर भी बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं, यानी बौद्ध धर्म के मानने वाले हैं, वो सब किस संप्रदाय के हैं? हीनयान संप्रदाय के। मतलब ये लोग क्या करते हैं, गौतम बुद्ध को भगवान की तरह नहीं, आदर्श एवं महान पुरुष के रूप में मानते एवं जानते हैं। वहीं प्रचार प्रसार, इनका कहाँ प्रचार प्रसार हुआ दोस्तों? इनका प्रचार प्रसार हुआ उत्तर भारत यानी मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, और देखा जाए तो कुछ उत्तराखंड में भी पाए जाएंगे, हिमाचल प्रदेश में भी पाए जाएंगे। तो यानी उत्तर भारत, चीन, जापान, तिब्बत। चीन, जापान, तिब्बत में महायान के जो अनुयायी मिलेंगे आपको वो कहाँ मिलेंगे? चीन, जापान, तिब्बत तथा उत्तरी भारत में। अब दोस्तों देखिएगा, सभी ग्रंथ पाली भाषा में लिखे गए हैं। सभी ग्रंथ पाली भाषा में लिखे गए हैं। किसके? हीनयान के सभी ग्रंथ जो होते हैं वो पाली भाषा में लिखे गए हैं। वहीं अगर महायान की बात करें तो महायान के जो सभी ग्रंथ मिलेंगे वो संस्कृत भाषा में मिलेंगे। यानी इसमें पाली भाषा में, यानी जन्म, जिसको कहें जन्म मातृभाषा, क्योंकि गौतम बुद्ध खुद पाली भाषा में उपदेश देते थे, उनके कुछ ग्रंथ उपदेश जो मिलता है वो खुद पाली भाषा मिलता है। वहीं इसमें थोड़ा बदलाव हुआ है, ये संस्कृत भाषा में ग्रंथ की रचना किए हैं। कौन? महायान के लोग। तो दोस्तों ये हमारा हो गया पूरा विधिवत गौतम बुद्ध यानी भाग दो। गौतम बुद्ध के पार्ट को पहले अगर आप लोग देख लेंगे तो ये दूसरा पार्ट यानी दूसरा भाग समझ में आ जाएगा दोस्तों। दोस्तों आप लोग एक चीज़ याद रखिएगा, धीरे धीरे आप लोग इन सब चीज़ों का नोट्स बनाइए और नोट्स बनाकर और इसी वीडियो को रिमाइंड करके एक या दो बार अगर आप लोग देखते रहेंगे तो आपको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। याद रखिएगा, रटने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ समझने की ज़रूरत है। अगर एक बार आप समझ लेंगे तो दोबारा रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। प्लीज़ वीडियो का पूरा ज़रूर देखा करिए, क्योंकि आप लोग वीडियो को पॉज करके देख, पॉज करके नोट कर लेते हैं या फिर स्क्रीनशॉट करके ख़त्म कर देते हैं। जब तक आप वाइवा यानी कि मौखिकी रूप से आप नहीं सुनेंगे तब तक आप लोगों को समझ में नहीं आएगा। अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए दोस्तों, तब तक, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।